एक बर फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल कुकिंग चूला में आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ एक एक रेसिपी आज की रेसिपी है एक करी रेसिपी आईए जानते हैं एक करी बनाने की बिधी वटवेंड चैनल अभी तक सबस्काइब नहीं किया है तो चैनल सबस्काइब कर ले एक करी रेसिपी को बनाने के जिरे सबसे पहले हमें यहाँ पे लेने है एक यान्दे मैंने यहाँ पर यह चार अंडे लिए हैं अंडों को हमें पहले उभाल लेना है उसके बाद अंडों का हमें चिलका हटा लेना है फिर हमें एक चाकू की साइधा से अंडों पे हलके हलके कट लगा लेंगे तो चलिए बनाना सुरू करते हैं एक करी एक करी को बनाने के लिए अब हमें यहाँ पे एक कड़ाई में दो बड़े चमस तेल को अच्छे से पहले गर्म कर लेना है एकली को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सर्सों का तेल यूज किया है जब तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तो फिर हमें यहाँ पे डालने हैं अंडे मैं यहाँ पे इसे नौन स्टिक पहन में बना रहा हूँ अगर आप नॉर्मल कड़ाई में एक को बना रहे हैं तो आप अंडों के उपर से इस तरीके से तेल को डाल दे इस तरीके से तेल डालने से जो अंडे हैं हमारे कड़ाई पे चिपकेंगे नहीं साथ याद तेल को पूरे पैन पे भी फेला ले तभी हमारे जो अंडे हैं पैन पे चिपकेंगे नहीं अब हमें अंडों को हलका सा गोल्डन ब्राउन कररका होने तक यहाँ भूनना है तो मैंने यहाँ पे अंडों को हलका सा गोल्डन ब्राउन कररका होने तक भून लिया है तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं, अब हमें बचे हुए तेल में मिलाने हैं दो तेज पत्ते, फिर हमें यहाँ पे मिलाना है एक टुकड़ा दालचीनी का, उसके बाद हम यहाँ पे मिलाएंगे आदा चम्मत जीरा, फिर हमें यहाँ पे मिलाना है प्याज का पेस्ट प्याज का पेस्ट मिलाते वक्त हमें एक बात का ध्यान जरूर देना है जैसी आप प्याज का पेस्ट तेल में मिलाते हैं तो ये चीटा मारता है तो इसे हमें सावधानी पूरक मिलाना है इस प्याज को पेस को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो मेडियम साइज के प्याज ली थे दो ली थी हरी मिर्च, पांस से छे लैसुन की कलिया ली थी और एक इंच मैंने यहाँ पे अध्रक लिया था अब हम प्याज के पेस को एक बार अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब हम प्याज को 6-7 मिनट के लिए मेडियम प्लेम पे इसे हम पगा लेंगे प्याज को हमें बीच बीच में चलाते रहना है प्याज का पेस कटे हुए प्याज की तुलना में थोड़ा सा जादा टाइम लेता है तो इसे आप लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से भून ले तो प्याज हमारा अच्छे से भून के तैयार हो चुका है तो अब मैं यहाँ पर मिलाना है टमाटर ये दो मेडियम साइज के मैंने टमाटर लिये थे और टमाटर को मैंने मिक्सर ग्राइंडर जार में बारीक पीस लिये है अगर आपके पास मिक्सर ग्राइंडर जार नहीं है तो आप टमाटर और प्याज को सिंपल कद्दू कस करके भी इनकी प्यूरी को तैयार कर सकते हैं अब हमें यहाँ पे मिलाना है नमक यह आदा चमज मैंने यहाँ पे नमक मिलाया है आप अपनी सब्जी के हिसाब से नमक को कम जादा कर सकते हैं अब हम प्याज़ और टमाटर को एक बार अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब हम इसे धकेंगे और धकके इसे हम 3-4 मिनट के लिए मेडियम प्लेम पे इसे अच्छे से हम पका लेंगे तीन से चार मिनट bakalने के बाद हमें इसका cover हटा लेना है और cover हटाने के बाद अब हम इसे एक बार अच्छे से फिर से mix करेंगे तो ये हमारा प्यास टमाटर अच्छे से पक चुका है तो अब हमें यहाँ पर मिलाने हैं अपने मसाले मसालों में सबसे पहले मैंने यहाँ पर मिलाया है आधा चमच हल्ली पाउडर उसके बाद हमें यहाँ पर मिलाना है लालमिस पाउडर यह एक चमच मैंने यहाँ पर लालमिस पाउडर मिलाया है इसे आप अपने टेस्ट के according थोड़ा कम जादा कर सकते हैं फिर हमें यहाँ पे मिलाना है धनिया पाउडर ये दो चम्मज मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर मिलाए है उसके बाद हमें यहाँ पे मिलाना है पानी ये एक चौथाई कप के आसपास मैंने यहाँ पे पानी मिलाये है पानी मिलाने के बाद अब हम सारे मसाला को प्याज और टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद अब हम इसे कवर करेंगे और कवर करके इसे हम 2-3 मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आज पे इसे पका लेंगे 2-3 मिनट पकाने के बाद हमें इसका कवर हटा लेना है और कवर हटाने के बाद अगर आप देखें तो इस साइड में ये ओयल चोओना सुरू कर चुका है तो हम इसे एक वर अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं तो आप भी इसी तरीके से किसी भी सबजी के लिए गरेवी को तैयार कर सकते हैं तो अब हमें यहाँ पे मिलाना है पानी मैंने यहाँ पे यह एक गिलास पानी मिलाया है आपको जितनी भी करी में गरेवी चीए आप यहाँ पे पानी मिला सकते हैं अब हम गरेवी को एक बड़ अच्छे से mix कर लेंगे और mix करने के बाद तेज आच पे एक वाल आने तक पका लेंगे हमारी गरेवी में तेज आच पे एक वाल आ चुका है तो अब हमें यहाँ पर मिलाना है गर्म मसाला पाउडर यह आदा चम्मज मैंने यहाँ पर गर्म मसाला पाउडर मिलाया है अब हम गर्म मसाला को गरेवी के साथ एक बार अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और mix करने के बाद अब हमें यहाँ पर मिलाने हैं अंडे अंडे जिसे की हमने पहले से उबाल के और fry करके रखे थे अब हम गरेवी के साथ अंडों को एक वार अच्छे से पहले mix कर लेंगे हमने अंडों पर कट लगा रखा है तो इसलिए हमें जो गरेवी है अंडों के अंडर तक पहुँच जाएगी तो अब हम इसे एक बार फिर से cover करेंगे और cover करके इसे हम 5-6 मिनिट के लिए medium flame पे पका लेंगे 5-6 मिनिट पकाने के बाद हमें इसका cover हटा लेना है cover हटाने के बाद अब हम इसे एक बार अच्छे से mix करेंगे तो ये देखें जो हमारी एक करी अच्छे से बन के तैयार हो चुकी है अगर आपको गरेवी तोड़ा सा जादे लग रही है तो इससे आप थोड़ा से देर और सुका सकते हैं तो फ्रेंट्स ये हमारे डिलिश्यस जानदार सांदार एक करी रेसिपी अच्छे से बन के तैयार हो चुकी है तो अब हम गैस की प्लेम को बंद कर देते हैं तो फ्रेंट्स आप भी आसानी से इसी तरीके से घर पे इस डिलिश्यस सी एक करी को बना सकते हैं आपको मेरा एक करी बनाने का तरीका कैसा लगा आप मुझे कमेंट के मादिम से जरूर बताएं साथी फ्रेंट्स रेसिपी अगर अच्छी लगी तो आप मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिलकुल न भूले तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ थैंक्यू फाय वाचिंग